यह बिल्कुल गलत बात है किसमें चक्रवर्ती की गलती है उसकी क्या गलती है? अरे जब उसने बोला तो तुम्हे उससे माफी मांग लेनी चाहिए थी ना तुमने क्यों नहीं मांगी माफी? हे, मना करने की गलती एक बार कर चुकाओ फिर से उसे हर्ट नहीं कर सकता था उसके बाप को भूल जा भूमी ने तेरे बाप को सब बता दिया अब क्या करेगा वो सोच कि चुप हो जाया वो डॉर्ण को डिस्मिस नहीं करेंगे इनके लिए नहीं रो रहा हूं तो आज भिर से चावल की जगा चापाती दे रहें तीरी मत्रोस अरबरा हुआ चावल खाल गांग नोटे और बच्चे की जानना होई गया चोड़ो अरे आज मेरे ढूलू मुलूू। क्या आइडिया दिया तुने मुन्ना, अब कहल शुरू। दो दुनी चार है। यहां का खाना बेकार है। चुडेट है, हम जानवर नहीं है। उस्टल का खाना नहीं खाएंगे। जो हमसे टक्राएगा। विटीमें मिल जाएगा। भोमि इंसान नहीं राक्षस है। बूमी इंसान नहीं राक्षस है। बूमि अरी उठीठ बूमी चार लिए लाक्षस है। को मी आँक्षस है। टीचर से तरने का दी पॉइंट थ्री एए ठीक से सिलिबस लिखने भी नहीं देता है सार देखिए हर्टाल की स्पेलिव गलत लिखी है इसके लिए दो माक्स काट सकते हैं सार ए उतने ही तो मिले हैं तुझे थैंकियो सार चुप चाप अपनी हर्टाल खतन कर दो यह मेरी नीजी समस्या नहीं है यह हर स्टूडन की शिकायत है क्या शिकायत है स्टूडन्स की मैं इसका खाना सर किसी फिलोसफर ने कहा है कि जैसा खाऊगे वैसे ही माक्स आएंगे किसी और ने नहीं इसे ने कहा है सर अपनी डिमांड साफ साफ बताओ हाट नियूज, हेने मेन्यू परोस। और किले लंब यह कहा रहा है। लिस्ट है कि जनम कुंडले। शेर का सूप, टाइगर के मुमोज, और यह क्या वेल मचली की भुरजी। औक्टोपस का पाया, साप का अचार, शार का कबाब, केकड़ा का सूप। केकड़े का सूप भी, सार, अगर हम कॉलेज बेच दें, तो भी यह मेन्यू पूरा नहीं कर भाएंगे। मत भूलो, तुम एंजिनियरिंग स्टूडेंट्स हो। यह हम जानते हैं सर, अपनी मर्जी से इंजिनियरिंग किये, नौकरी करेंगे तो बीस हजार सेलेरी होगी, पकोड़े बेचेंगे, तो हर महीने दो लाग का गल्ला उठाएंगे, फिर भी मानव सेवा के लिए खुद को समर्पित करने को तैयार है, हम ऐसे महान लोगें इस बलिदान के बदले कॉलिज स्टूडन्स को लूटते हैं, एड में कहा कि कॉलिज शेहर के पास है, पर यह है जंगल में, पास में ना थियाटर है, ना गार्डन है, सच तो यह है, जब रात को पीने का मन होता है, तो बीस किलो मेटर दूर जाना पड़ता है, सर, एड में इस लड़की को देख के एडमिशन लिया था, बाद में यह बंदर चाप मंजन के आड में दिखी, यह तो कोई मॉडल निकली, बना दिया, आज के बाद सिर्फ एक घंटाए क्लास होगी, एड में इसी कॉलिज की लड़की होगी, पजाने की परमिशन भी होग एक बात और, एक्जाम की टेट लास्ट बेंचर स्टूडन्स खुद तै करेंगे, मेरी एक बात याद रखना, तुम कभी एंजिनियर नहीं बनोगे, डॉन, बतलब मैं डॉक्टर बनूंगा, खुद को बचाने के लिए इसने हर्ताल का सहारा लिया है, सर, ये क्या निकाल रहे, ओहो, अहां, एक बोतल में दो स्ट्रॉव, सर, सर, सवाल क्यों, वाट इस दिस भूमिनाथन, ये फोटोशॉप का कमाल है, सर, ये फोटोशॉप है, पुरा फोटो नकली है, सर, मेरी भी फोटो ओरिजनल नहीं है, सर, देखा तुमने, आखिर प्रॉब्लम क्या है, सर, इनको मैं एक आखनी बाता मेरे को कॉलेट से न सर, तुम्हें निकाल के इन्हें क्या मैडल मिलने वाला है, इनसाफ के लिए आवाज उठाई, सर, समझा नहीं, सर, हर स्टूडन्ट मन लगा के पड़ता, सर, पर जूते पहनो, आईडी पहनो, फोन नहीं रख सकते, लड़की से बात नहीं कर सकते, ऐसे रूल्स क्यों बन सर पड़ता है, और मुझे तो कहा कहा सर पड़ता है, क्या मताऊं सर, मैस का खाना तो, खाना चोड़ो, वो तो टमाटो वाला भी दे देगा, बस रूल्स में थोड़ी ढील दे तो, ताकि हम शांती से पढ़ाई कर सके, सर, कॉलिज में हमारा दिल लगा, सर, मुझे मुझे कर दे, इन से डर के आज तक आप से मिलने की हिम्मत नहीं कर पाया, दिल पे पत्थर रखके मुझे स्ट्राइक करने पड़ी, सर, आपको जो सजा देने हैं मुझे दीजे सर, और आमारे कॉलेज के स्टूडेंस, देश में बेस्ट होने चाहिए, उजे और कुछ दे हा आपकी नकल कर रहा है इसके शर्दे मन्जूर है और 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 आपकी जिस शर्याय डॉन का सस्पेंशन ओर कैंसल हो गया आज से हम सब आजाद है ये सोच रहा हूं पॉलेटिक्स में घोसी जाओं बिचू है बिचू क्या हुआ परहट सर खराब मौसम के चलते केरला की सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं सर दो तिन दिन यही इस्थिति रहेगी सर उसके बाद कर टिकट बुक कर दू आधिया या तूफान कल कॉलेज पहुचना ही होगा कोई और अप्शन है फिर तो बाइरोड ही जाना होगा सर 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 नहीं सर नहीं सर सडकों की हालत बहुत खराब है उपर से जंगल का रास्ता ये काफी खतरनाक होगा सर रास्ते में हाथी भी मिल सकते हैं रात को जाना रिस्की होगा सर जंदगी भर रिस्की दो टाएं चिंता मत करो शंकर सर, ड्राइबर ली जाते हैं किसी और को ख़तर में क्यों दाए मैं सुभान लोगा कॉलेज जिन्दगी की सुनहरी यादे इसी में तबसी हैं ना जाने कितने लबह याद आजाते हैं वो तो उस्त, मेरा प्यार और हमारे प्यारे भूमीनाथ सर पर सबसे ज्यादा मेरे पापा बेडियो के लिए उनके पापा मिस्टर पॉफेट होते हैं और बेटों के लिए पहले ही रो लेकिन मेरे लिए मेरे पापा एक सालिम, खडूस, हानिकारक बापू थे बेटी है ना? क्या क्या रहे है? बेटा हुआ है बेटा ऐसे नहीं रोती बेटा, जाओ ग्लास में चल भाग, जा जाओ ना बेटा इससे सर पे चढ़ा के रखा है, अंदर जा थोड़ी देर मसलते रहें शेर बेटा है मेरा, बिलकुल नहीं रोया बुखार कब तक उतरेगा? ज्यादा से ज्यादा एक घंटे में भवानी दोपहर में इससे स्कूल छोड़ाना मा, क्या? मेरे लिए एक साइकल खरीदोगी क्या? किसलिए अवारा गर्दी करने के लिए खाल उधेर दूँगा क्या हुआ उस दिन एक बात तो समझ गया था पाबा की एक ही अउलाद थी और वो थी उनकी साइकल थोड़ा लगाली मा, तेल नहीं चाहिए ये स्टाइल है क्या है ये फिर से फेल हो गया पापा स्टाइल चाहिए है पढ़ाई है तो जीवन में सब कुछ है तेरी गंजी खोपड़ी तुझे ये याद दिलाती रहेगी उसे दिन मैंने ठान लिया काम्याब इंसान बनुगा लेकिन पढ़ाई लिखाई से नहीं अपने अंदर के हुनर से उसे दिन से अपना रास्ता डूढ़ना शुरू कर दिया सोच रहा हूं मैं साइंटिस्ट बन जाओ यार दिन रात पढ़ाई करनी पड़ेगी फिर तो आइडिया कैंसल सीनियर ए सीनियर बुलना बनकर चार बार ही फेल हुआ कुछ और सोचते हैं सीनियर एटी पसेंट हजार बार लिख असी से कम नहीं लाएगा हानी कारक बापू को फिर भी रहम नहीं आया आर्ट्स कॉलेज में अड्मेशन लेने ही वाला था की कहां है गुला उसे उसे वाली गमत हाट तूटने की वज़े से ही उसे कम नंबर आये है इतने कम मार्क्स आएंगे तो आर्ट्स कॉलेज में ही एड्मिशन मिलेगा ना पास हुआ है लड्डु चाहिए तुछे उसे बता दे मैंने उसके कॉलेज की फीस भर दी है एड्यू कॉलेज में कियो भेजा कॉन सा कॉलेज राकेट धं हुआ मंगल में कॉन बचाएगा इस जंगल में मैं सब को बचाऊँगी वो कैसे Hmmmm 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 Engineering Is that a woman? I'm a B.E.C. student B.E.C.? Best Engineering College Best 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 New ACYPi Smart Class Rooms Well-Plan'd Laboratory's Sports and Extracurricular Activities With Hostel and Swimming Pools 60 Kilometres from Coimbatore Best Engineering College One of the World's Finest Colleges बेस बेस, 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 बेस. हमारी गैरंटी, बेस, हमारी गारंटी, हनडर्ड़ परसेंट, प्रेस्टीजियस. और इनले दौ है, तो पहुच गए. पहुच किया है. हलो, पाव उता हमें जाना है. किस कॉलेज में काई को आया है? पड़ने के लिए तो जॉब के लिए तो मुझे नहीं पता पापा ने डोनेशन दिया इसलिए आया इस फूल जड़ी को पटाने के लिए आया वेलकूम थैंक यू परने वाले जॉब वाले वेस्ट आफ टाइम है एक दम फालतू फ्रेंट रो में चाहिए चान पत्ती बिलकुल नहीं पटले फ्रेंग्स आजाईए हलो आयम मनी ब्लैक मनी तो नहीं मैं बाला मैं चकरवर्ती बाला तो टकला था ना पर ये बाल बाला बाला है याद रखना कल से यहां ज्हूला लड़का के बाद आद आप अपने तैलेंट से दुनिया को हिलाने और दुश्मनों की पूंगी बजाने वास्ते अरे अपने गलंचे का बैंड के दोस्तों का बैंड नहीं बजाता ये अच्छी बात नहीं है सरासर गलत है शोर मचा रहे थे इसलिए सब्सक्राइब आपको स्वागत है मुझे ठंड से थोड़ी अलर्जी अनुमती हो तो एसी जरा सा कम कर दूं किया लेकिन अगर आपकी परमिशन हो तो ही कितना विनमर आदमी है स्टूडेंट्स जब आप बारवी में थे तो टीचर्ज ने खिसाई की होगी कहा होगा लेकिन अगले चार साल फुल मौज मस्ती कर सकते हो और आज फर्स्ट येर कॉलेज मौज ये आपका पहला दिन है क्या मैं आपको एक रास की बात बता सकता हूँ येस सर्ट आप लोगों के साथ तो दोखा हो गया है अगले चार साल आपके खटिया खड़ी होगी समझ मैं नहीं आया ये एक अटॉनमस कॉलेज है हर बात के कुछ कायदे और कानून है जैसे कि यहाँ बिना ID, no entry, टीशिर्ट, जीन्स नहीं पहन सकते मोबाइल पून इस्तवाल नहीं कर सकते सीनियर जूनियर वाली ग्रूप बाजी नहीं होगी खेल, संगीट, नाटक, कोई भी सांस्कृतिक गतीविधी नहीं की जाएगे और एक जेतावदी कॉलेज कैंपस के अंदर लड़के और लड़कियां कभी साथ नहीं दिखने चाहिए शादी से पहले ही तलाग हो गया चाहो तो डिक्सनरी देख लो लव और रूमांस जैसे शब पीछे के पन्नों पर आते हैं लेकिन वहीं डिसिप्लिन और एजुकेशन जैसे शब प्यार और इश्क से पहले आते हैं सो डिसिप्लिन कम्स फर्स्ट और उसके बात सब कुछ कॉलेज में आना है क्लास में बैठना है परिक्षा देनी है डिगरी मिलते ही यहां से कल्टी मारनी है अगर यहां बैठे एक भी स्टूडेंट ने मेरे किसी भी कानून को तोड़ा ना तो ग्राइचुएशन नहीं करने दूँगा बात भीजे में खुसी समझ में आया समझ गए समझ गए वेल्कम टू बेस्ट एंजिनियरिंग कॉलेज मैं हूँ भूमी नाथन आपका डिसिप्लिन कमिटी है यह भूमी इस कॉलेज का डॉन है वो किसलिए सीनियर देखा नहीं कॉलेज को कैसे अपनी मुठी में रखता है उस डॉन से कहना कभी हमसे पंगाना ले कार्ड ना फॉर्मल पैंट है ना ही फॉर्मल जूते हैं एक कभूतरी से वो भी सीनियर गुट्र गुट्र चालू है हाथ में मोबाइल भी है सर भूमी सर को मत बदाना प्लीज सर भूमी गया तेल लेने वह यमदूत है तो हम यमराज स्टेज पर सुनाई देती है भूमी की आवाज पर होते हैं हमारे अलफाज एक बार हमने किसी को कॉले से निकालने की ठान ली ना भूमी क्या उसका बाप भी हमें नहीं रोग सकता टू अंड्रेट टू अंड्रेट टू इंटू थी हुआ चल अजार देओ निकल यां सर अरे टूटल छेसों हुए ना सर जुबान लड़ाने की एक्स्ट्रा टू अंड्रेट पैनल्टी लेगेगी पोड़ी कोड़ी नहीं मिलेगी हां क्या बग्का अजगो अरे बू भूमी गया तेल लेने वो यम्दूथ है तो हम यम्राज आया मज़ा फिर से तोल मुल करें बताओ कितना फाइन देना किसी और को भक्रा बना लेगी हाँ सब्सक्राइब करें अपनी मर्जी से जीते वे फुल टू मस्ती कर पाऊं पहला काम था पापा के कॉंटेक्ट नंबर में अपना नंबर डाने दूसरा अजेंड़ा था अपना हजर्ड बगल देखता सुबा क्लास में रजनिगांत की फिल्में देखता और रात को छुपके कातिल जवानी देखता वेट बिना एक्जाम दिये कहां जा रहे हो हाल टिकेट रूम में बूल गया है आज नाश्ता करना भी भूल गय थे क्या है कैंटीन चल के नाश्ता कर लेता हम यकीन था अपन देखो तुम्हें एंजिनियरिंग ड्रॉइंग करने को कहा था ना तुम तो मोनालीसा बनाने लग गया है है टाइटनिक लाव पता ही है इसके लिए कौन सा चॉकलेट लेकर आया था मुझे कुछ आइडिया नहीं है सेर सिल्क सॉरी सर तो अब हीरो या फिर हिरोईन कौन ज्यादा प्यार करता है उसका एक्जैम्लिंग है पहले तुम इसके लिए रहम मांगोगे उसके बाद ये तुम्हारे लिए भी इसके साहरे नहीं तो उसके बाले कुछ बादा प्रिसा समव मांगे है स्टाइट इसके हैं सब्सक्राइए इसके number Board City करें साहरे इसके बाद आप जोलों यूणर आола फूटा में आहीं हो एक जोटें दुआ तो फॉस्टार प्लीज प्लीजन करें एऎ कtar प्लीसे नहीं सब यू आर सस्पेंडेड, यू तो सस्पेंडेड, अगर मेरे गरवालों को पता चल गया कि दूसरी जाती के लड़के से प्यार करती हो तो वो मझे मार डालेंगे, प्लीज, मैं मर जाओंगी, तो मर जाओ, मेरे कॉलेज में इश्क बासी करोगे, प्लीज, मत रो सीनियर, मैं उनकी पैरों में गिर कर माफी मागूँगा, प्लीज, आप रोह ये मत, प्लीज, हाट नियूज, क्या है, भूमी, कॉलेज छोड़की, चला गया, या कहा, लेकिन ये हुआ कैसे, रश्या की से इंड पॉल यूनिवसिटी में भूमी के नाम से वि इंपरेचर माने से डिगरी है, सुसुजम के बर्फ बन जाएगी, जहौप तो मिल गई, पर वो जाएगा क्या, उसका बाप बोलेगा तो पक्का जाएगा, पासवर्ड क्या होगा उसका, उस संकी का पासवर्ड, श्वत्ता टीचर होगा, तू टाइप तो कर, चल जा, एं भूमी के ID से किसे मेल भीच रहा है, अब भूमी, तेर को खंचकर बना दूगा, बिना मेनी पर्मिशन के चेमन को मेल को भेजी, अगला प्रिंस्पल बने के फिराग में हो क्या, मेल भेजा, ज्यादा होशारी मत तिकाओ भूमी, बिना पताए रश्या की सेंट पॉल युन बने, अब विजिटिंग प्रोफेसर बनके रश्या के गोरे लोगों को पढ़ाओगे, नाम रोशन कर दिया मेरा, इसे अगले एड में डालूंगा मैं, रश्या जाकर अपनी कॉलेज के पोस्टर लगाना, तूली बेस्ट टेस्ट, तुमारे पॉकेट मनी चाय नाश्ते क लेकि चल जाना, कहां है वो, यह हमारा भगवान, चक्रवर्दी, आज तक भूमी कॉलेज को अपने इशारों पे नचाताया है, पर आज से इस कॉलेज का रिमोट कंट्रोल तुमारे हाथ में है, आज के बाद तुम चक्रवर्दी नहीं, कॉलेज के ने आज के बाद से स्कॉलेज के प्रोफेसर, एकदम साइलेंट ये वोट गुलाब चामुल से भी जाधा रसीन है, काँ है ये? इसका खासम कुछ नहीं बोल रहा है, तो तेर को काई को मिर्ची लग रही है? पार्ट टाइम पंडित हों, एक ड्रामा कंपणी में एक्टर हों, लाश का रोल देना उसमें भी जान डाल दूँगा, माई विजिटिंग कार्ड फोटो खीचने के पुरे 2,000 उपे लिये हैं इस ते, फोटो तो दूर एक सेलफी तक नहीं खीची, जान बज़के, पोटो घीज या पैसा लोटा समझा, तुझे दारू की पार्ड़ी दी थी ना उसमें उड़ गया, स्ट्रकलर आटेस्स के फोटो नहीं खीचता मेरा दो तो गैंग्स्टर बन जाओ, तेरा बाप आ गया, अच्छा, मैं तो डर गया, अब तो खोश, ये अक्टिंग उनके सामने करके दिखा, मर गया, इसे किसने बुलाया, मैंने आने को कहा जी, और बिगार दो इसे, आज तो संडे है, छुट्टी कॉलेज के लिए है, पढ़ा इन नंबर से ये मिस्तिरी भी नहीं बनेगा, इसे कुछ अक्ल दो कि ये ठीक ठाक इंजिनियर बन जा है, हाँ, मैं समझा दूँँ, वहाँ चल के लिए फाफा पकड़ाते है, कुछ खा लेना, हाँ, एक ही काम तो ठीक से करता है, ये सीनियर, जी आँटी, इसे अपने साह होगी, तो अपने मामा को याद कर लेना, ठीक है, नाइस मामा, इतना गमुन तो असले स्कॉलर भी नहीं दिखाते होंगे, आड देखके कितने बकरे जासे में आ गए, सब किसाब हलाल होंगे, एजा, हमारी रैगिंग करने वाले हो, क्यों फ्लोर्टिंग चालो, सीनियर्स तो माशाला थी, जूनियर्स भी कयामत है, बेंजी टाइप की लड़किया हमारी क्लास में क्यों आती है, और उन्हें अगर तो नाके का पनवारी लगा, तो क्या करेगा, बेर, देखो, ऐसा मत बोलो, प्लीज, सही तो कहा, डॉन ने, सीनियर्स कॉलेज से पास आउट हो गए, तो जूनियर्स पे डोरे डाल रहा है, खुद के लिए लड़की धून नहीं पाया, डॉन को बोल रहा है, डॉन, इस सा जाल रहा था मैं, गलती सो कहनी लग गई, सॉरी, गलती से हाथ लग गया, ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए, इंस्टिंट जवाब देना चाहिए, समझ गई, हाँ, मैं लिली, फर्स ये स्टूटेंट और तुम, सेकंड यूर में हूँ, दूसरी कॉलेज से शिफ्ट हुई बहुत अच्छा हुआ, कॉलेज के बारे में काफी अच्छी बाते सुनी है, तुमने भी सुनी होंगी दा, प्लेस्मेंट के बारे में, कॉलेज के दमदार सीनियर के बारे में, वो कॉन है, तुमने डॉन की बारे में नहीं सुना क्या, क्या चीज है वो, कोई गरीब दिख तो उसे पैसे दे देता है रास्ते में कोई बुजर्ग दिख जाए तो उने घर डॉप करके आता है अरे ये तो कुछ भी नहीं है कॉलेज वो रोज आता है पर क्लास में कभी नहीं आता क्यों तॉन कभी क्लास जाता है क्या देदी डॉन ऐसा कान है हाँ ये डॉन है डॉन की इंसल्ट कहीं डॉन और देदी की कोई हिस्ट्री तो नहीं यह और यहां ऐसे पढ़ाई करेंगा फूरे पेपर में अंड है घर पर जाके बुर्गी बनाएगा इसकी अ इदर आ तुरी कम नहीं अब बद्माश कहीं का तुभक चक्रवर्ती यहां फाड़ने के लब और कोई काम नहीं है क्या अपना टेस्ट पेपर ले क्या कैसे याद किया क्यों बेटा तु फिर से फेल हो गया घर वाले पढ़ने के लिए नहीं बोलते क्या घर वालों को मेरे टीचर निकम्मे और डफ़र लगते हैं मैंने भी कह दिया अभी आप नए हैं धीरे धीरे पढ़ाना सीख जाएंगे ऐसे घटिया जोक मार के लाइफ में कहीं नहीं पहुँच पाएगा जीवन का लक्ष क्या है प्रभू मतलब लाइफ के गोल्स ना वही तो मैं सोच रहा हूँ रिटार्मेंट के उमर तक सोच लेना अरे बिना काम के जिन्दा कैसे रहेगा कुछ भी सर पिछली टीचर ने का जिन्दा रहने के लिए औक्सीजन ज़रूरी है अब आप कहरो कि एम और काम ज़रूरी है डिसाइड कर लो कि क्या करना क्या नहीं अब तुझे भी यहीं चाहिए यह ले यह ले यह ले अओ मेरा ही हाथ दुखने लगा इतना जोर से मारा तुझे कोई फर्क नहीं पड़ा सर क्या है लड़िक्यों के सामने रोया ना तो शाम में गुस्तागी हो जाईगी क्लास से बहुर जाओ यह 10th सी किस तरफ है यूएडमिशन हो हाँ सही समझे यूनिफॉर्म क्यों नहीं पहना अपने लिए नहीं आया अपनी बेटी के लिए आया हूं कहां है वो वाव नाम क्या है तुमारा मदूरा वीरन सब इंस्पेक्टर अफ पलीस हाँ पुलिस है सर हाँ बेटा मेरे पापा की फर्नीचर की शौप है और चारे पर पुलिस जैसा रॉब रखते तुम्हारे पापा पुलिस में पर फटीचर जैसी समाइल दे रहे फिल्मी पुलिस वाले एं गे आ नहीं बिटी, आराम से, कम सिकम स्कूल में तो टपोरी गिरी मत करो अरी, यह चश्मेश तो सॉलिड राउडी निकलिया उस पर ध्यान मदव, चलो आगे देखो खाल की चलोगी यार नेम इस वाट? हाँ? नौट इंग्लिश नोइंग, तुम्हारा नाम क्या है? पाशिड आ तेल माइन नेम तो इस ट्रेंजर लाइक्यू घर का छोटा नाम नहीं रखा क्या? चक्रवर्ती, क्या कर रहे हो यहाँ? वो प्रिंसिपल नोस गड़की को बुलाया अंगेर कंणी की बात कर रहे हो, किस लिए? अंगेर कंणी नाम है कंणी की स्पेलिंग में आया है क्या? अब खड़े-खड़े क्या सोच रहे हो? फटूरे की प्लानिंग मिस? क्या मतलब? मतलब फ्यूचर, घलत क्लास में आ गया, मैं चलता हूँ अंगेर कंणी में कंणी काट रहा हूँ यह चश्मिश, तुम चान्द हो क्या? क्यों? चहरा चान्द सा रोशन जो है मैं तो बहुत बड़ा कवी बन सकता हूँ क्या चाहिए तुम्हें? मिस, डस्तर मिस वहाँ से ले लो अंगेर कंणी? मिस, क्या हुआ? एक चौक भी चाहिए तो ले लो अंगेर कंणी? तुम अब तक क्या कर रहे हो? एक पहन चाहिए किसी के बास एक्स्ट्रा पहन है तो दे दो इसे किसी और से क्यों लूँगा? अंगेर कंणी? दो ना पास मत आना मैं आदो आओंगा गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग क्या लीना है मुझे teşekkürr कुछ लेना नहीं है कुछ देना है क्या तुम्हारा पहन तो समझलो तुम्हारा पयार का तोफा मुझे मिल गया कि यह पन वादिलाती रही कि ना ज nations मेरी याद बहुत सताव EntreThe कि उम्हारी फ्रोब्लेम किया? यार वो मेरी फराब मत करो मैं पसंद नहीं हो तो मेरे मुँपर बोल दो नहीं पसंदो मुझे तुमारी शकल बिल्कुल पसंद इंसान को दिल के बजाए उसके चेहरे से परखने लगेंगे तो लड़कों का लॉस नहीं है बल्कि लड़कियों का नुक्सान है कुछ कहने की ज़रूत नहीं है कुछ कहना भी नहीं है अपनी जगे क्यों बदल ली कि इस तरह तो हैं उस साइड में टेंट वाले मैंनेजमेंट ने सीटिंग अरेजमेंट बदल दिये प्रॉब्लम है तो उन से जाके लड़ लू एक बात कर रहे हैं एक बार लड़की पर बोजल ठुकरा देना तो उसे बात करना तो दूर उसे देखना भी पाप है आयम जोज़ा इए एकजा स्ट्रोल कारे कुझ ट्रोल किवक क्या है वोगहर तो नहीं है डॉक्टर को दिखा की अनाश्दा नास्ता तो थेक्से मैं नहीं है क्या फार दोगा बैठ जा नहीं बिकुल ही फटाफट उतार ना पकड़े जाएंगे कुछ नहीं होगा बिंदास कॉपी कर नहीं है लेक डालना बैचारा हेल्प कर रहा है कॉपी कर लो हाँ सेही का सर बस सर और बत पारो सर बहुत मारा ना तुम्हें पटक पटक के मारा बहुत दरदो रहा है क्या यह सब मेरी बज़े से वह थोड़ा शुआफ कर रहा था पर यह निशान असली है मत रोना मत रोते वे और भी सुंदर लगती हो जूट बोला क्यों चर्माते वे आसीन लगती हो कि फिर से मैंने जूट बोला कि स्माइल करते हुए तुम्हारा शर्माना काते लाना लगता है तुम और तुम्हारे इशारे क्या मतले बेन का यह मेरा दिल है और यह है उसकी फिलिंग्स तुम्हारे दिल में कुछ खलबली नहीं हो रही है क्या पहले तुम्हें जान तो लूँ बस जान मतले ना सुरी जाके ले लो ना असली तुम्हार बहुत सिंदर होगा ना लेकिन मुझे थोड़ा सा कम हाँ चलो रेड़ी रेड़ी हो जाओ अरे पासपोर्ट के लिए फोटो थोड़ी ना खिचवा रहे हो यह अपना हो जो यह मेरी बाली है समझ गया क्यों ना मैं मॉडली बन जाओं कच्छे बनियान के अड मिलेगा चलेगा ना तुझे टीपी न अच्छे से साफ कर दे ना बिटा धोने के सवरत ही नहीं पड़ेगी तुम्हारे मानिया यह अब तर होथी तो आती ना पापा ही मेरे लिए सब कुछ है पापा बेटो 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 बेटा बैक क्यों पकड़ रखा अब तक इसे रखो और खेलने जाओ पापा जेंज करने का कोई फॉर्म मिलता है क्या हां महाराष्ट की शार क्यों पूरा हुला दालाबा दो कड़क कड़लेट देना रजनी सर खुद सेगरेट नहीं पीते पर स्टाहिल से जलाते हैं उनके बाल जटकने पर लोग फिदा हो जाते हैं अपना फेवरेट स्टार है तीन घंटे मूवी देखी ना आप किसी और करते हैं थांक यू अच्छा टॉपिक या है आते वक्त मैंने कार्ब देखा तुम हमेशा फीलिंग्स की बात करते हुना है आए मोगे तुम नहीं बूलोगी है आए इससे लव करती हो क्या तुम भी बस फ्रेंज हैं बेटे को अउलाद नहीं अपना दोस्त समझो ठीक है सर तब यह तुमसे कोई बात नहीं चुपाएगा तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे को प्रपोस किया है क्या कह रहे हैं आप लेकिन मेरे बेटे ने कहा कि वो सिर्फ दोस्त हैं अभी इनकी पढ़ाई की उम्र है कहीं गलत रास्ते पे ना भटक जाएं बेटी को कैसे पालना है एक पुलीस ऑफिसर को सिखाने की जरूरत नहीं है भानू प्रेजंट पिस भुवनेश अपने अंगिर करनी का नाम नहीं लिया मिस वो टी सी लेकर चली गई है क्या हुआ कुछ नहीं दीक्षा गिनेश जिसे प्यार कुबूल करने की हिम्बत नहीं है उसे डॉन कहती हो वो तो पापा आ गए वरना मैं उससे कभी नहीं छोड़ने वाला था बाद में ट्राइब किया दो कुछ नहीं हुआ जान बुचकर उससे बात नहीं की पर क्यों दीदी बात यह है कि प्यार में होता है रोता क्यों है इसके लिए नहीं रो रहा हूँ आज चावल की जगा चपाती बनी है नहीं खाना है तो दे कितना बेसुरा रोता है फोड़ियो जे आगे से आगे लिए बैट कर खाऊंगा डॉन इसकी बातों को माइंड मत करो उसने सिर्फ आपके लिए क जोच रही होँ When x के लिए एक्स्ट्रा फिलिंग्स उति है कि उसने कभी मेरे साथ ब्रेख नहीं किया लड़किया ब्रेक आपका नोटिस नहीं देती बिना कुछ बोले जता देती है अभ्या तो शुब हूँ आजकल कोई लड़की सिंगल नहीं रहती या तो उनका बॉय इतना सेंटी होने की जर्वत नहीं है दॉन इस गधे की बात बद सुनो तुम्हारी किस्मत बदलने वाली है बस मेरे कारनामे देखते जाहिए जूलियट बनके वो अपने रोमियो के पीछे भागेगी खोद आकर प्रपोस भी करेगी खायो लवर्स यूनियन दे मनाएंगे हम मुझे मिस्कर रहे थे ना तुम लोग मी टू गुट मॉर्निंग सर्व सब की बड़ी याद आई मुझे एलाओ इदर वो क्या मेरा ओफिस में जमाका आए इसके पापा को यहां बुला लो प्लीज सर मुझे माफ कर दिए ऐसा मत करिये सर प्लीज के मैनों से भीक आवास ने चुनी सर मान जाए ठीक कॉलेज के बाद लेकर जाना चार बज़े के बाद ने चार साल के बाद ले जाना है अरिवजी सर कॉलेज में कल्चरल फंक्शन कैसे हो रहा है प्रिंसिपल ने पर्मिशन दे दी है सर देखो ना सर तंग करके रखा है हर मैने दो बार ये सरकस चलाता है अब क्या बताएं आज टीचर्स दे के नाम पर ये नाला है यहां पर हंगामा मचा रहे हैं सर हम चैमेन को इंफॉर्म कर देख्या पहले उससे भी एक जरूरी मैटर है सर बाइद वे सर मैं बिल्कुल ठीक हूँ बहुत हो गया भूमी अब जल्दी से लौट आओ मेरे आने की वज़े पता चल जाएगी तो इज़त की कुल्खियों चाहिए कौन ये सब बताएगा मैं नहीं बताओंगा पिछले एक्जाम्स के आज़ाएगा पिछले एक्जाम्स के आंसर शीट्स निकालिए इस कागस पे जो लिखावट है उससे एक एक आंसर शीट को माच कीजिए एक भी लिखावट मैच नहीं है सर कुछ स्टूडेंट्स ने एक्जाम्स नहीं दिये होंगे उन स्टूडेंट्स के पिछले सनस्टर के पेपर्स चेक कीजिए ओकी सर ये स्टूडेंट्स मिलना ही चाहिए ये लिखने वाला मिल गया है सर रोल नंबर 091 C106 चेक करता हूं ये तो डॉन है इसी नाम से मशूर है नाम चकरवरती है फानेल एर सिविल ब्रांच सारे स्टूडेंट्स उसके फैन है मेरे दोस्त को थपड़ बाराता क्या बोली थी गल्ती से थपड़ लगा और जान बूच के टच करूंगा कहां मिलेगा मुझे ये क्यूं़ बाफ ये दित मैं आच वाता को बडोद रहने के बुझे बड़़ी कान में लाता को थाए्भ़ी रचा वहने वाता को बड़़़ी नाम ले वे बड़़ी छैसे में गिवी गलेदा का लता? और कि पिल कर ठे चंग कि अच्छ, कॉरें. मेरी टालिंग पर हाट डालेगा आत ये खाट दॉल भी आ रहा है शायद लटर का रास खुल गया यहाँ डिशों डिशों कसी चालू था सर नाई सर बड़े विशिस दे रहे थे मुझे रश्या तुने भेजाना सही पेचाना सर किस लिए? ताकि स्टूडन्स जैन की जिन्दगी जी पाई सर मेरे इस ऐसान को चुकाना हो तो सबको बता दूँ आपको किसने पार्सल करके रश्या पोस्ट किया आज तक अपनी सबान पे ताला मार के रखा रास का परदा फाश कर दूँ आपने कुछ गौर किया सर आप से सेहम कर बात कर रहा हूँ इसे मेरा डर्मत समझना सिर्व आपकी इज़त का खयाल कर रहा हूँ इस कॉलेज से डिगरी हासिल करने से पहले मेरी हर अधूरी खौईश और अपने होनर को एक अंजाम तक पहुचाने का सपना उसे पूरा कर दे पिल्ली बन के रास्ता काटे के गलती मत करना रास्ता तो तुने पहले ही काट दिया अपने सपनों को अंजाम तक पहुचाने की बड़ी जल्दी है तुझे मैं पहुचाऊंगा बहुत मश्यूर करूंगा तुझे थैंक यू सर बहुत चल्दी कॉलेज के नोटिस बोर्ड पर सब तेरी एक बड़ी तस्वीर देखेंगे बेस्टूडेंट वाली तस्वीर ना अब यह जोग थैंक यू सर अभी क्या भी एवेंट कैंसल करते हैं और के सर और इसके अब बोलो सुनिया जी आपको कॉलेज में बुलाया है किसलिए क्या मालूम अपने बेटे के फोन पे फोन आया था कॉलेज आने के लिए कहा है मैंने चेक कर लिया हिसाब बरावर है गोड़ मॉनिंग सर चक्रवर्थी के पापा आगए हलो सर चेर्मेन की ओफिस से बोल रहा हूं आपके काम की एक खबर देनी है क्या है भुमी एक साल के लिए रश्या गया था लेकिन दो महीनों में लॉट आया सर हां वो यहां प्रिंसिबल बनने आया है सर सच कह रहे हो तुम हां सर कुछ पेरिंस को बुलवा के उन्हें भड़काने वाला है सर आपके खिलाफ माहौल बना के आपका पत्ता काटने वाला है सर यह खबर चेर्मेन तक पहुंच चुकी है मजाग तो नहीं कर रहे है यकिन नहीं होता तो खुद देख लो पेरिंस मीटिंग में आ जाओ एक पेरिंट के साथ मीटिंग करने वाला हूं सर किसलिए किसी स्टूडेंट ने कोई शरारत की ऐसी कोई बात नहीं है बस जेनरल मीटिंग है सर वो मीटिंग किसी और से करवा लो इस वक तुम मेरे चेमबर में आओ यह मेरा ओडर है तुम उनसे बात कर लो मैं आता हूं सर सर प्लीज सर ऐसा मत करो जाने दो ना सर तो फिर वो वीडियो डिलिट कर दो अभे इस कॉलेज का सबसे डल स्टुडेंट आपका बेटा है इस कॉलेज का बेस स्टुडेंट आपका ही बेटा है खुद तो पढ़ता है नहीं दूसरों को भी निकम्मा आवारा बना दिया दिन रात पढ़ाई करता है कमजो स्टुडेंट को हेल्प भी करता है प्रफिसर्स की वाट दगा रखी है बेटा पैदा किया या बवाल गुरू का इतना आधर कि एक लव और दोना चार भी शर्मा आ जाए माई बैड लग काश मेरे घर पैदा होता तीस तीस केटियां पड़ी है इसे एंजिनियर बनाने के सपने तो छोड़ी दो और कॉलेज के बाहर चाय पकोड़ी की टपरी खुलवा दो सारा ध्यान बालो और स्टाइल में है फिर से इसे कॉलेज का डिसिप्लीन तोड़ते हुए पकड़ा तो इसे रेस्टिगेट कर देंगे फिर रोना मत क्या इसलिए तुझे कॉलेज भेजा था सॉरी पापा गल्ती से गल्ती हो गई कभी मेरे बारे में भी तो सचाकर बूट पॉलिश करके मैंने तुझे यहां तक भेजाए मेरी मेहनत पे मिनल वाटर फिर दिया मेरा दिल तोड़ दिया तेरा दारू चखना सब मेरे खून पसीने की कमाई थी पर यहां सिर्फ टिफिन खाता हो वो मैंने अपनी पडोसन से चुराया था सार चुपो जा गदे अपनी शकल तुमझे मत दिखाना तेरा डैडी तेरे लिए मर चुका है जाके मर जाम बनूस पापा का दिल तोड़ दिया पापा पापा यह क्या था कुछ समझ आया क्या यह बाप बेटे कितने अलग है कैसी फैमली है अगर सही कहूं तो बाप को पागल कर देगा मेरी गारेंटी है वर्ड क्लास एंजीनर बनेगा ऐसा बेटा पाकर आप तो धन्ने हो गए है यही कहना था मुझे लगा उसने कुछ गलत किया होगा उसकी सजा दिलवानी होगी अरे बिलकुल नहीं समझ में नहीं आता हमेशा 80% ही क्यों आते है थोड़ा ठीक से पढ़ाओ ताकि 90% भी आए वर्ना तुभारी क्लास लेनी पड़ेगी मुझे अटा के तुम्हें प्रिंस्पल बनना है बिलकुल नहीं तो फिर मेरे बाद कौन मरेगा सोचने की एक्टिंग मत करो मुझे सब खाबार है स्टुडेंट्स के डिसिप्लिन पर फोकस रखो पेरेंट्स को बुला के उनका और अपना टाइम वेस्ट मत करो समझ गए ना बात गुसी की निकोपड़ी में ओके सर सर आते समय मैंने ध्यान नहीं दिया बाहर जाने का रास्ता कहा है सीधा जाके लेफ्ट ले लीजे आप तो मैं चक्रवर्ती का पापा चक्रवर्ती अहां अभी फाइनल येर में है वुमिराधान यहां क्या कॉन्फरेंस चल रही है यह पेरेंट है सर मैंना किया था ना किसी भी पेरेंट से नहीं मिलोगी तुम सर वो यह आपको क्या चाहिए साब बाहर का रास्ता तो सीधे जाके लेफ्ट लेलो और तुम जाके एक्षणी की मीटिंग अरेज करो जाके काम करो ना चलो गो आज पकड़ा जाता तो कीमा बन जाता ग्रेट एसकेप हम डॉन्ट चैरिटी फंड से आये हैं आप जितना चाहिए उतना कॉंट्रिब्यूट कर सकती हैं डॉन्ट चैरिटी फंड किसलिए पांच तस रुपे देदो ना वजय पूछने की ज़रत नहीं है अब रुको दीदी डॉन बिना वजय कुछ भी नहीं करता डीटियल में बताओ ना बैठो कल के फंक्शन में डॉन ने कई लोगों को धोया उसमें से कईयों को बहुत अपने एक्जाम की फीस नहीं पे कर पाया इसलिए उसने जहर की शीशी खाली कर दी पर वो गल्ती से जमाल गोटा निकला अरे बाप रे बाप तभी से डॉन ने डिसाइड कर लिया जिन स्टुडन्स की केटी आई हुई है उनके एकाउंड में पैसे जमा करके डॉन उनकी बेवफाई तो आजकल का ट्रेंड है पैसा नहीं तो प्यार का डॉनेशन दे दो जागा रही हो अरे दीदी तुको तो ना ही बीता हुआ वक्त लोट सकता है ना गलतियां सुधर सकती है तुम्हारी तरह तुम्हारा ये इंचियो भी फर्जी है जाओ दीदी मेरे बुक लिल्ली डॉन ये मेरे नाम से इतना भड़कती का एको है इसकी प्रोब्लम क्या बोलना अब कैसे बता हूं बेंदास बोल रहे तुमसे इतना फ्रेंडली था मुझे बताती तो क्या तुम पे गुस्सा होता आज उसी वज़े से मुझे किसी और के तब से अंकल उनसे ठीक से बात भी नहीं करते हैं जोर की सुसु आ रही है वहीं रूप साथ में करेंगे मस्त फिल्म है ना मस्त फिल्म है वहीं करेंड़ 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 करें सुरी बिटा शायद मैं ही ओवर्यक कर गया बूल जाए सारी बात है यह लिली तुम बहुत शरारती हो इसलिए तुम मुझे साथ लाने के जिद्गी पॉपकॉन लेके आता हूं सुन कोई फैन टाली बजा रहा है क्यो ना मैं मेम क्रियेटर बन जाओ अब तु दिन में तीन वर अपना करियर बदलता है शौर्ट फिल्म्स का डिरेक्टर बन जाओ पहले जाके अपनी हेरोईन को समाल कदा गहिंका वो आ रही है क्यों है सोनी जी महिवाल जी रोमियो जूलियट देखो और अब आज की लेटिस चोड़ी चक्रवर्ती अंगय कन्य यह रही उनकी दस्वीर जब थेटर में वो फिल्म चलाई थी न तुझे सुनाई दे रहा है कोई फैन ताली बजा रहा है क्या सॉलिड फिल्म बनाई तुम गुल खिलाओ गए जानता था लेकिन सीधा ताज महल बनाओ के नहीं जानता था तो अब देखें लैला या मजनू कौन किस से ज़्यादा प्यार करता है उसका फैसला करते है सञ स्टार्ट सठाफ़ प्लीज सञ पहली बार गलती होई है आई आपकर दीजिये प्लीज सञ प्लीज सर इस बार माफ कर दीजिये दो भारा ऐसी गलती नहीं प्लीज सर प्लीज माफ कर दीजिए थोखा हो गया यह तो तुम्हारे लिए भीग ही नहीं मांग रहा है था लगता है तुम्हारे लिए इसका प्यार एक फरेब था लव नहीं है क्या सिर्फ टाइम पास कर रहा था है अपने लवर को बचाने का नाम पे इसका मूह सिल गया है ऐसे कायर को डॉन कहते हो डॉन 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 आप यार करता हूं आगे क्या तो आगे दो प्यार करने वालों की शादी करवाना मेरी सिम्मेतारी श्वेता मिस सु कल सुबह साड़े दस से शुब मुहरत है दोनों के पेरेंट्स को इंविटेशन दे दो शादी करवाएंगे प्रॉब्लम सॉल्वड प्लीज साइसा मत कीजिये नहीं सा यू आर प्लीज साहिने माफ कर दीजिये प्लीज प्लीज इस बार चाने दीजिये ना प्लीज प्लीज यू तू सस्पेंडेड यह बिल्कुल गलत बात है कि इसमें चक्रवर्ती की गलती है उसकी क्या गलती है अरे जब उसने बोला तो तुम्हें उससे माफी माग लेनी चाहिए तुमने क्यों नहीं मागे माफी मना करने की खलती एक बार कर चुका फिर से उससे हर्ट नहीं कर सकता था उसके बाप को भूल जा भूमी ने तेरे बाप को सब बता दिया अब क्या करेगा वो सोच ए ए चुप हो जा यार वो डॉर को डिसमिस नहीं करेंगे इनके लिए नहीं रो रहा हूं तो आज फिर से चावल की जगा चापाती दे रहे हैं तेरी तो बंधूस प्रेय तो तो नहीं है यहां का खाना बेकार है हम जानवर नहीं है तरह चाहां के बाइगा रूटा में बिचाहेगा भूमि इंसाने राक्षास है यह जा बीक मार्ट गॉमि इंसान नहीं राक्षास है इसके लिए दो मार्क्स काट सकते हैं सर इए उतने ही तो मिले है तुझे थैंकिए सर चुप चाप अपनी हरताल खत्न कर दो यह मेरी नीजी समस्या नहीं है यह हर स्टूडन की शिकायत है क्या शिकायत है स्टूडन्स की मैं इसका खाना सर किसी फिलोसफर ने कहा है कि जैसा खाओगे वैसे ही मार्क्स आएंगे किसी और ने नहीं इसे ने कहा है सर अपनी डिमांड साफ साफ बताओ हार्ट न्यूज हम हेना मेन्यू परोस और कि लंभी यह कहा रहा है यह लिस्ट है कि जनम कुंडले शेर का सूप टाइगर के मोमोज और यह क्या वेल मचली की भुरजी ओक्टोपस का पाया साप का अचार शार का कबाब केकड़ा का सूप केकड़े का सूप भी सार अगर हम कॉलेज बेच दे तो भी यह मेन्यू पूरा नहीं कर पाएंगे मत भूलो तुम एंजिनियरिंग स्टूडेंट्स हो यह हम जानते सर अपनी मर्जी से इंजिनियरिंग किये नौकरी करेंगे तो बीस हजार सेलेरी होगी पकोड़े बेचेंगे तो हर महीने दो लाग का गल्ला उठाएंगे फिर भी मानव सेवा के लिए खुद को समर्पित सच तो यह है जब रात को पीने का मंध होता है तो बीस किलो मेटर दूर जाना पड़ता है अध में इस लड़की को देख के एडमिशन लिया था बाद में यह बंदर चाप मंजन के एड में दिखी यह तो कोई मॉडल निकली आज के बाद सिर्फ एक घंटा एक लास होगी में इसी कॉलिज की लड़की होगी देट पर जाने की परमिशन भी होगी इस मैन्यू में लिखी एक एक आइटम बनानी होगी एक बात और एक्जाम की डेट लास्ट बेंचर स्टूडन्स खोद ताय करेंगे मेरी एक बात याद रखना तुम कभी एंजिनियर नहीं बनोग कि खुद को बचाने के लिए इसने हर्ताल का सहारा लिया है सर यह क्या निकाल रहे है ओहो हां एक बोतल में दो स्ट्रॉव सब्सक्राइब करेंगे वाट इस भूमिनाथन यह फोटोशॉप का कमाल है सर यह फोटोशॉप है पुरा फोटोटो नहीं सब्सक्राइब करेंगे लड़की से बात नहीं कर सकते ऐसे रूल्स क्यों बना रखेंगे फॉलो ना करने पर फाइन है यह सस्पेंशन सर्ट इन से सवाल करो तो मार्क्स कार देते सार कुछ लिखता तो नंबर मिलता ना इनकी वजह से स्टूडन्स हमेशा मेंटल प्रेशर में रहते हैं रिजर्ट्स पर असर पड़ता है और मुझे ओ माइग गॉड सर मुझे माफ कर दे इन से डर गे आज तक आप से मिलने की हिम्मत नहीं कर पाया दिल पर पथर रखके मुझे स्ट्राइक करने पड़ी सर आपको जो सजा देने मुझे दीजे सर पर आमारे कॉलेज के स्टूडन्स देश में बेस्ट तो ब्स जाए बेस्ट वर्ड पर खेल गया सर ये तो स्टूडेंट्स पर जूलम हो रहा है कि अ झाल कर रहा है इसको देखिए सार मेरी निम्ट कर रहा है सर यह मुझे भसाना चाहता है सर पूरे कॉलेज का महोल बिगाड़ना चाहता यह इतने सालों तक मैंने अकेले अपने हाथ हो तुमीनादन अगर हमारा कॉलेज नंबर वन है तो इसकी वज़ाए सिर्फ मैं हूँ इसकी शरते मंजूर है तोन का सस्पेंशन ओडर कैंसल हो गया आज से हम सब आजाओ है ये ये! कि सोच रहा हूं पॉलेडिक्स में घोशी जाओं कि बहुत जुट बोलने पड़ते हैं उसमें अरे हारे वो तो मेरे से बोला नहीं जाए अपनी भी एक वाहिश है देखना है कि तू आखिर बनता क्या है कि मिस्टर भुमिनाथन जब सामने बाप खड़ा हुना तो साइलेंड रहने का हुँ मैं ओके हूँ किस बात पर ओके हूँ डॉन बनने के लिए तुमने मेरा सहरा लिया कुछ भी लव नहीं है बोलता तो दुखी हो जाती है कि नहीं पिर इतनी फिक्र है न तो फिर ये बात भूमी के सामने नहीं अपने पापा को बोलो बोल सकोगे जा अंगु एक्बाइबरी बात तो सुन्लो ये क्या पूरा फॉर्म अंग्रेजी में छपा है हिंदी में नहीं लिख सकते थे क्या अब मेरे जैसा अंगुठा चाप अकाउंट कैसे खुलवाएगा तो तेरा गेल ओवर मैंने जो कहा था आपको सब याद है ना क्या है ये सब हां उसने चकरवर्ती नहीं कहा डॉन के नाम से बुलाया तुझे ये सच है अभी तक जिन्दा हों फिर भी तु किसी और को अपना पिता बना के लाया हां सिर्फ इतना ही नहीं हमेशा जोट पोलता रहा कि 80% आये हां धोगा दिया मुझे कती ने लाल आये मौद भी सामने आजा है तब एक कॉलेज बहुच के रहा है कि उलने दोल आजा दोली के रहा है मैं रुक नवानी यूँ कि खाए आजा है खाए कि पर पाए कि वहाना रहा कि वहा है क्यों रहे ना कॉल करता है ना कॉल बैक करता है तेरी मम्मी पूछ रही है कि तुने क्या रहता फैला है क्या बताऊ ने किसे दिन बता दूँगा तेरे इस अडियल पन से ठग गया हूं तेरा मूड चेंज होजा इस दे शूटिंग पिले कराएं लेकिन तू अभी विव यू बच्चे वो भी 90 परसेंट ला रहे हैं तुझे सारी की सारी सुविधादी फिर भी हर साल फेल हो जाता है ठीक से पढ़ाई नहीं की तो तेरा कुछ नहीं हो पाएगा समझ गया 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 समझ गया बापा मैं पढ़ लिकर पक्का इंजिनियर बरूंगा बापा बन कर सब्सक्राइब मेरी सोच बखवास बता रहे हैं इसका वह मतलब था अपना मुबंद करना तू ठीक है मेरी कहानी घटिया थी कि तुम लिख के दिखाओ गलतिया निकालना बहुत आसान है बेटा लेकिन लिखने में आलत खराब हो जाती है और कोई लल्लू पंजोर रैटर नहीं बन सकता है बताने क्या हैं से उठके आ जाते हैं कि अपने तू आसान है कि अपना मुद कर दो जाते हैं जब देखो पढ़ाई पढ़ाई मचली को उड़ते हुए देखा है कभी आपने मचली सिर्फ तैरने में एक्सपर्ट होती है भगवार ने सबको अलग टैलेंट दिया हुआ है किसी और की नकल करने से काम्याबी नहीं मिलती सचीन अगर फुटबॉल खेलता तो क्या वो फेमस हो पाता वो एक पल आएगा जब इनसान को उसकी जिन्दगी का मकसद मिल जाएगा वो जमाना चला गया जब माबाप बच्चे के साथ जबरदस्ती करते थे हमें चाहिए बस आपका भरोसा बस इतना ही कट बोलतो सैंटिस बन जो यार मैं तो बहुत बढ़ा कवी बन सकता हूँ कांग्स्टर बन जाओं क्या मैं मीम ख्रीटर बन सकता हूँ ना सूपर भाई एकजक्टली वह इस बात बोला जो अप उनके दिल में था सूपर भाई आज ही अपने पाप को बोलता हूँ पिछले तीस साल से एक्टिंग कर रहा हूँ इतनी गहराई वाली बात आज तक नहीं सुनी मैंने मैं तो बोलता हूँ तो डेरेक्टर बन जा सच कह रहाऊं यह सीन देखने के बाद बोल रहा हूँ यहाँ हर कोई किसी और की लाइफ चीरा है अपने अंदर कोई जहां कर देखता ही नहीं और जब ऐसास होता है तो सब कुछ खत्म हो चुका होता है हर किसी को अपनी लाइफ में अपोचुनेटी मिले ऐसा जरूरी तो नहीं होता है न सुन रहा है न तालियों की आवाज मेरे बात मान तेरा टाइम आ चुका है सिनेमा सपनों की नगरी है इसकी हर बात में एक कशिश है सन टीवी आज आपको एक मौका दे रहा है आपको बनानी है बस एक पांच मिनट के शॉट फिल्म और विजयता को फीचर फिल्म बनाने का मौका देना मेरा काम है सो गो आउट देर और मेक सम माजिकल फिल्म और बेस्ट तो अल दे फ्यूचर फिल्मेकर्स अरे कपड़ा भी गीले है माँ होस्टल में सुखा लूगा तेरी फेवरेट करी बनाई है खाकर जाना खाना माँ अभी भूग नहीं है कोई बात नहीं हाँ खालो बैठो पहले सहाब को खिलाओ ऐसे परोस्ते हैं थूस बेटा पूरा खाले कॉलेज में क्या हुआ पता है न अपना नाम ही बदल डाला अपनी माक्षिट भी बदल डाली और तो और अपना बाप भी बदल डाला एक और अच्छी ख़बर है शायद ये कभी इंजीनियर नहीं बन पाएगा मन फूल के कुपा हो गया खाना खाओ पेट भर के खाओ ठीक है मा आज के बाद मैं कोई जूट नहीं बोलूँगा अपना रास्ता डूढ़ने का हग नहीं मिला मुझे मेरी किस्मत हमेशा कोई और लिखता रहा लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि मुझे अपनी किस्मत लखने का मौका मिला इंजीनियरिंग मैं नहीं आप चाहते थे मेरा दिल फिल्मों में ज्यादा लगता है इसलिए मैं डारेक्टर बनना चाहता हूँ क्या कर रहें आप लग जाएगी उसे क्या कहा इसलिए सुन चुप चाप तू अपनी इंजीनियरिंग पूरी कर फिल्म का नाम लिया तो चुन ले दूआ इंकी बात क्यों नहीं सुनता है से छोड़ दे अपनी ठेक है माँ जा रहा हूं मैं हॉस्टा है जरूरत नहीं आज से यह मेरी आखों के सामने रहेगा और अब से यह कॉलेज गहर से जाएगा डॉन हमेशा हसता था लेकिन अब उसको देखो जाकरों से बात तो करो अपको बॉइफ्रेंड है ना बॉइफ्रेंड के इसको देने का क्या बूली पूरे शेयर को इसके खबर है बॉइफ्रेंड नहीं तो और क्या हूं अपने हर फ्रेंड के साथ आज मेल जाती हो गया है तो बेले जाने के चक्कर में बहुत दूलवाई करवाई अपनी कोई कुछ भी कह ले मैं तुम्हें से फ्रेंड मानती हूं अब तो तुम अपनी बात से नहीं फिर होगी ना बिल्कुल नहीं क्यों एक राज की बात बता हूं जब से डॉन को देखाना तब से उस पर मेरा क्रश है क्या मतलब दोस्ट से थोड़ा उपर प्रेमिका से थोड़ गणाई तुम्हें तो कोई अत्राज नहींत नहींने लिली जा। एक सेलफी क्यों मूरा अल्बम बनाएंगे अखेर महारा करुषू क्या और दे इन आ गाये मेरे करस्च्प लाइए लाइब तेरी दी इतनी संदू क्यों है नातनी क्ष्टि कीर दातने घृस्ति के हस्ति क वेरी गुड और नया प्रिंसिपल भूमी है सर प्रिंसिपल बनने के लिए बढ़ाई सर अब तो दोस बन जाते हैं ना सर मुझे जीवन का लक्ष मिल गया हाँ कमाल है सर कोच जरूरी काम खत्म करने है सबसे पहले तो ये इंजिनियरें की डिगरी खत्म करनी है गुड अच्छा है बीजी स्टूडेंट्स और स्टाफ का स्वागत है वैसे तो आप सब मुझे जानते ही होंगे लेकिन फिर भी एक बार लेट मी रिंट्रूद्स माइसेल्फ आपका नया प्रिंसिपल पता नहीं आप में से कितने लोग इस हीरो को जानते हैं इसलिए आइब इंट्रूद्स घंड स्वेल फाइनल अर सिवल नाम है चक्र नए नहीं दॉन तो हमारे बीस स्टाफ ना ही स्टुदेंट्स का क्लास में आना जरूरी है ना ही एक्जाम देना और ना ही ड्रेस रोड को फॉलो करना कमपलसरी हो आज के बाद सारे स्टूडिक्स माज़े से रहें बस इस आदमी को छोड़ कर मेडल स्टम बोल्ड गया, क्लीन बोल्ड हो गया यह कोई लेक्चर मिस नहीं करेगा, एक-एक प्राक्टिकल देगा, उनिफॉर्म पहनेगा, आईडी भी पहनेगा, हर एक्जाम देगा और कॉलेज के हर एक रूल और रेगिलेशन को परफेक्टली फॉलो करेगा स्टाफ की नजर, सीसी टीवी कैमरा की तखा सिर्फ इसी पर फोकस्ट रहेगी अगर इस लड़के ने छोटी से छोटी भी कोई गल्ती कर दीना तो इसे डिसमिस कर दूंगा गया काम से इसका जो हाल होगा उससे कॉलेज के बैक बेंचर समझ ही जाएंगे कि ये उनके लिए सुधरने का एक आखरी मौका है वरना मैं खुद उन्हें सुधार दूंगा डिसमिस्ट जाओ सब लोग मैं तो भूली गया तुम तो रूल्स फॉलो करने वालों मैंसे हो ही नहीं कैसे बचाओगे खुद को तुमारे पास दो ही विकल्प है या तो तुम सुधर जाओ या फिर यहां से निकल जाओ अपनी टिगरी तो तो भूली जा बेटा तुने दिखा दिया कि लास्ट बेंच का स्टूडेंट क्या कर सकता है लेकिन लास्ट बेंच का स्टूडेंट जब प्रिंसिपल बनता है न तो देख वो क्या करता है एक बात और जब सामने बाप खड़ा होना तो साइलेंट रहने का क्या भूमी को हराने के लिए कुछ और ब्लैन करना पड़ेगा सभी साध्यों को मेरा सलाम भूमी ने अकेले मेरे लिए जाल नहीं बिछाया एक दिन तुम सब भी उसमें फसोगे पुरा कॉलेज मेरी काबलियत से वाकिफ है मुझ में नहीं हर लास्ट बेंचर में एक सोया हुआ हो न छुपा हुआ है वक्त आ गया है उनकी आँखे खोली जाए उस दृतराश्ट की आँखे कैसे खोलेंगी पढ़ाई कर गे हमसे पढ़ाई का होगी डॉन ऐसी बखवास बात तुम्हारे दिमाग में किसने बरी सुबा शाम प्रोफेसर हर लेक्चर में यही ताना सुनाता है कोई प्रोफेसर अपने दम पे तुम्हें 100% नहीं दिलवा सकता उसके लिए स्टूड़न्स भी बराबर के जिम्मेदार हैं हम फेल क्यों होते हैं क्योंके कम पढ़ाई करते हैं या पिर हमें कॉंसप्स समझ में नहीं आता डान दिन रात पढ़ाई करने पर भी कुछ पल्ले नहीं पढ़ता इसलिए मने पढ़ाई ही चोड़ दी तो अपने गूरू से जाके समझो हमें समझाने के लिए इन प्रोफेसर को मोटी तंखवाई मिलती है कोई हमें चैलेंज करें हमें नालायक समझे तो हमें क्या करना लास बेंच के स्टूडेंट्स में कितना दम है उपर वाला भगवान भी देखेगा और नीचे यह भूमी भी जीत के दिखाओगे ना हमारी जीत होगी सबसे पहले यहां के लोगों को प्रिफरेंस देनी चाहिए मैं कबसे देख रहा हूं तुम ग्राइजोशन कंप्लीट ही नहीं कर देखेगा तुमने तो फर्स सेमिस्टर भी कंप्लीट नहीं कि है है मुझे तो पहले डावट होता है चलो जाओ यहांसे जाओ अजाना वे बहुत अच्छे से आता है चलो एक दिन तुमको दिखलो प्लीज पढ़ाईए ना शएट पढ़ाईए ना शएट अरे नहीं नहीं बाद में आ बाद में आओ कॉलिज टाइम खतम हो गया है घर पाश्ट में पूरा एक कंटा है इतना टाइम आप वेस्ट क्यों करें तब तक सिक्स्टीन मक्स का एक आंसर समझागों हलो सर पाइथागोरस थियोरी क्या होती है सर प्लीज बताइए न इस वक्त अभी आधी रात है आप नहीं तो कहा था रात के बारा वजे भी डाउट सॉल्फ करेंगे कहा ताकी नहीं अलो पूरा टीचिंग स्टाफ एक साथ सबको एक साथ छुटी किस लिए सर क्लास में स्टूडेंट्स ने डाउट पूच पूच के दिमा का दई बना दिया है कितना भी समझा उनके भेजे में घुस्ता ही उनके सवालों के चकर में डर है कि कहीं हम ही पढ़ाने ने भूल जाये सर ना रात को सो पाते हैं सिर्फ इतना ही नहीं सर ठीक से टॉइलेट भी तो नहीं जा पाते है ना सर अब क्या कहें सर आज तक श्टूडेंट्स टीचर से खौफ खाते थे पर आज के स्टूडेंट् पर वो ऐसा क्यों करेगा सर्य मशिनरी वाला सब्जेक्ट पढ़ा क्यों रहे मुझे नहीं पढ़ा सकता और नहीं पढ़ा सकता और मैं मेकनिकल का प्रोफिसर हूं अगर कोई सिंसिर स्टूडेंट अपने घ्यान को बढ़ाना चाहता है तो उसके गुरू का भी तो मान सब्सक्राइब में सारा बवाल और तुम ही पढ़ रहे हो तॉन कभी पढ़ता नहीं सिर्फ पढ़ने की एक्टिंग करता है एक नजर उपर की तरफ डाल यह स्टुपिड ड्रेस और कैमरा लाने के लिए क्यों कहा तुने मुझे एक बड़ा धवाल करना है फिल्म शूट करनी है क्या शूटीने करना बल्कि एक शॉट फिल्म कॉम्पेटिशन जीतना भी है इस कॉम्पेटिशन के बारे में कुछ आइडिया भी है तुझे कुछ भी नहीं फिल्म इंसिट्यूट स्टुडेंट्स असिस्टन डारेक्टर डारेक्टर और हां स्टार डारेक्टर्स इसमें हिस्सा लेंगे जितनी बड़ी कंपनी उतना बड़ा चैलेंज उस लेवल को बिल्कुल नहीं खुले में शूट करके अपने बाप से मुझे थपड नहीं घाने यही सोच कर पूरी कहानी केमपस में रखी है वैसे कहानी क्या है यह हुआ ना सवाल स्टूडेंट्स एंजिनियर बनने का सपना लेके कॉलेज में एडमिशन लेते हैं लेकिन कोर्स पूर शूटिंग शुरू करोगे ना तो ऐसे बुरे फंसोगे कि बचना असंभा होगा असंभाव को संभाव बना दे वही असली डॉन मजाया लेकिसी को शूटिंग के बारे में भनग भी लग जाए बच्चे लो किदर यह तुम से पूछ रहा है मैं स्टूडन्स के बारे में पूछ रहा हूँ जा के अपने प्रोफेसर से पूछो उसकी मोठी तंख्वा मिलती है पूछोगे ना हाँ हम पूछेंगे एक दम मस्त डॉन इस तो कमालो नौ रुकिये सर आज आपने पढ़ाने का प्रोबिस किया अज आपक साइंस पढ़ाईए ना शर वो स्पोर्ट्स कोछ है सर सही कहा मतलब नाटक कर रहा है कोई खिचडी पका रहा है पता लगा के रहूंगा उसे आखने में गल्ती कर दें उसके बहाने में तुम्हें सबक सिखाने वाला था पर तुम्हें टॉर्चर करूंगा तब उसे तकलीफ होगे बढ़ने का शौक जागा है ना तो यह अच्छी बात है आज के बाद कॉलेज सुभे 6 बजे से रात के 10 बजे तक चालू रहेग हार एक दिन एक एक्जाम होगा अगर फेल हो गए तो री एक्जाम उसमें भी फेल होए तो री री एक्जाम उसमें भी लुड़क गए तो री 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 एक्जाम जब तक पूरे क्लीन बोल्ड ना हो जा इतना हिल क्यों रहा है हिल नहीं रहा हूँ, डर से काप रहा हूँ लेकिन ये टॉर्चर सिर्फ कॉलेज तक सीमित नहीं होगा ये घर तक जाना चाहिए हर क्लास की अटेंडेंस, हर टेस्ट का रिपोर्ट, हर एक्जाम का रिजल्ट मुझ तक पहुचता रहेगा सिर्फ इतना ही नहीं, हर हफ़ते आपके पेरेंट्स से मैं पर्सनली मुलाकात करूँगा सर, और क्या या अल्रड़ी पेरेंट्स आ गए हैं सर बुलाने से पहले कैसे आ गए पता नहीं सर पहले लगा कि बेटे में ही काबिलित नहीं है अब पता चला कि यहां के टीचर सी रंग से नहीं पड़ा रहे बोलो भूमी ऐसा कुछ नहीं है सर, आदे स्टूडेंट्स समझ पाते हैं तो बागी के क्यों नहीं सीख पाते हैं सर, कमजोर बच्चे बहुत है और टीचर्स की सरूरत है तो क्या करूँ, सो स्टूडेंट्स के लिए सो प्रोफेसर्स अपॉइंट कर दूँ सर, पंद्र लाख रुपे एक ही स्टूडेंट्स से तो नहीं लेते हो ना एक काम करो, हर एक से सिर्फ ठेड़ लाख रुपे लिया करो सर, जरूर किसीने चाबी बारी होई है क्वालिफाइड प्रोफेसर्स की ही तो ड्यूटी है कि वो क्वालिफाइड इंजीनियर्स तयार करें क्या आपके इस कॉलेज में ऐसे काबिल टीचर्स हैं? सर, कॉलेज में सारे हाईली कॉलिफाइड लेक्चरर्स हैं, सर अजगर सर क्या है वेटा? ताज महल की इमारात यतनी मजबूत कैसे प्यार की वज़े से ब्लाडी इडियट यह सिविल डिपार्टमेंट का कुश्चिन था सर मैं आई टी डिपार्टमेंट से हूँ देख लिए आपने सर ऐसी पढ़ाई करके बाहर किसी को जॉब नहीं मिलेगी मजबूरन सारे कमजोर स्टूडन्स को इसी कॉलेज में टीचर बनना पड़ेगा सर जरूर कोई तो छोल है टेन्थ ट्वेल्थ पढ़ने के लिए भी बीएड की डिगरी लगती है सर लेकिन एंजिनियरिंग के लिए तुमारा मतलब है टीचर्स के लिए भी एक्जाम हो सही समझे सर अगर ये स्टूडन्स के बनाए क्वेश्चिन पेपर सॉल्फ कर पाए तो हम तुरंत इन्हें पढ़ाने के काबिल मान लेंगे खुशी खुशी इनका लेक्चर अटेंड करेंगे सर क्या है मेरा एक ही सपना है कि मैं गोल्ड मेडल लाओ शायद वो पूरा हो जाए हाँ ये आइडिया सही लग रहा है सर क्या कहतो है आप बात ठीक है इस अधी बात है ठीक है ठीक है तयार हो जाओ पास होने पर इंक्रिमेंट भी दूँगा और अगर ये फेल हो गए तो सर लात मार के निकाल दूँगा यह इतना शोर क्यों है ये क्लासरूम है की मच्छी मार्केट है ये कहने जो यहां पर इस तरह चला रहा है सारे स्टूड़न्स एक दम साइलेंट अरे का करूं ये तो सॉली नहीं हो रहा है देखने बड़े हलो येस तुम किस दिपार्टमेंट से हो अब कैमरा डिपार्टमेंट ये डिपार्टमेंट कौन सा है कैमरा डिपार्टमेंट कोई नया ब्रांच है क्या है अरे बार-बार कोसना पन करो चुप रहा हो ना जब देखो डिपार्टमेंट के बरे में पूछताट करते रहते हो थोड़ा प्रोसा लगा है ठीक बोले ये मुझे पढ़ना चाहिए आपको तेकर तया आ रही है वाट किदर को चल दी मिस एक्जाम हाल टिकट किदर है आइ फॉर्गोट सुबा नाश्ता करना नहीं भूली गो अपने पैरेंट्स को बुला लेकिन वो मेरे भाई के साथ है दियारे दुबाई ये फाल्तु के बहाने मत बनाओ एक घंडे में वो यहां पर होने चाहिए प्लीज साइड में खड़े हो जाइए यकिन करो मैं सच में तुम्हारी नकल नहीं मारूंगा तो फिर लिखते रहो जो भी पड़ा ता सब भूल गया सर अब समझ आया अकल आ गई चलो पेपर लिगो टाइम आप अभी एक नहीं बज़ा है मेरी घड़ी में हो गया बागी पेपर घर पे लिखना अरे बस पांच मिनट में क्या उखाड लेगा अरे अरे सुनो तो मेरी बात रोमांस का मूट बन गया लेलो बापरे बच गया टाइम अब सब लोग पेपर जमा करो कि एए खिलोनों से खिलने की उम्र नहीं है तेरिया असली गंच आईए वोपट लाल को बुलवा क्लाइमिक शूट करना है अब सुब ऐसे उसी को फोन कर रहा हूं उठा ही नहीं रहा है चल कैमरा निकल थोड़ी दिर में लगाता हूं कि यह खून को बह रहा है सीनियर देखा क्या वो मैं बाथरूम में फिसल कर गिर गया था यह तो अब ही तक कुछ नहीं हुआ यार बाष्ट निवस्ट निखाने लूगा तो और तेजा ने खूब मांगा इन से कैमरा चीन अब भूमी को दिखाने वाला है जुट बोल रहा है आपक पास कर रहा है यह चुट लोगे तुम कुछ नहीं करोंगे टॉन वाले पास उनो कहीं जोड़ी पॉन तो अधिसके चंचो को मौ रहा है कर उसकी बहुत है ऑन बुडऴर्म कर दो सुर्ण कर दो नहाँ कर दोन दोनां कर दोना है जु खरें जूर सुर्णות कर दोम मस जूर सेंग है वह वह है लग, है खरें सान Insude ह KP है कर न कि अए इद हुआ हुआ हा हुआ आ कर वहुआ है हुआ है पाक कर दियू यह शयू प्लीज मुझे मुट मारो कर ला कर लेट तुम्हारी मार बीट का भी सुबूत मिल गया है और तुम्हारी नकली आक्टिंग का भी फिल्म भाई भूमिनाथ ऑशे तुम्हारी फिल्म के बारे में कुम्हारी पापा को पता है मजा नहींद आए बस इतना है सर और कीड़ केड़ा सर फ्लीज प्लीज प्लीज सर शर ज यो प्लीजаст और कर ले पेर भी म्माफिज नहीं मिलेगे क्यों सर क्योंकि तेरी शकली पसंद नहीं है मुझे सर प्लीज सर प्लीज माफ कर दो सर प्लीज कैसे किया था नचा सुनो कल सुबह इसके बाप को कॉलिज में बुला लो वो सबूत देखेगा और इसका करियर लाइफ फिनिश इसकी सर क्या सिखसर वारा अगर मैं कॉलिज से किया ना तो तुम्हें भी कहीं भेज के रहूंगा कहाँ नर्क में अच्छे अक्टर हो तुम्हे लगा खिलोने वाली गण से डर जाओउगा क्या हूँआ क्या हूँआ काफे नहीं है और गड़गड़ा आओ तो मारूंगा क्यों सार मुझे तुम्हारे शकली पसंद है कि यारे क्लोचा हो गया उसके पात असली है डॉन के हाथ में जो गन है वो असली है तो गन के अद्ना बतली हो गई है शर प्लीज फ्ली गोली माच चलाए शार और ते उससा अदा बतली ओगई है बाला? सर्थ! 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 मेरा एक परिवार है! गोली मत चलाना है! मुझा पुलिस को नहीं बुलाओंगा! एक टेरगेट पर यकीन पर यकीन पर उवी माखी का सब पुलिस को नहीं बुलाओंगा! जोड़ सकता तुमे! हर सुबा सबसे पहले स्टूडेंट के जूते उसके बाल उसका आईडी उसकी है कि एक बात की जाज करते हैं लेकिन क्या शाम को लोटते समय उससे पूछते हैं कि एंजिनेरिंग समझ में आई या नहीं आई? ना पढ़ाई में किसी की मदद करते हैं ना उन्हें स्पोर्ट्स या कल्च्रल एक्टिवीटी में कोई ज्यादा बढ़ावा देते हैं स्टूडेंट्स इस सिर्फ एक ही अपिक्षा रखते हैं कि वो मशीन बना रहें सिर्फ आप चैसे शिक्षित कुरू बदलाव ला सकते हैं जब तक या बदलाव नहीं आएगा डॉन सवाल पूछता रहेगा जाए हैं कट थोड़ी सी ओवरेक्टिंग हो गई पर भूमी अच्छे से डरा कल मेरा भाजी पाला बनने वाला है आप कॉलिज से और बाप घर से लात मारने वाला है सोचा असली कॉलिज में क्लाइमेक्स बना दू थोड़ा दमदार लगेगा कुछ पल्ले नहीं पड़ा यह भी शूटिंग वाली गनी है सब कुछ एक ड्रामा था सर भर फ्रफिश मत मारन मिन का देगा ना मैं पुल्ली को नहीं पुलाओंगा प्लीज चोड़ा तका तुबैर यह था वा खूल सौस देखे सांप सुंग्या प्लीज मत मारो मुझ्छ घलती हो गई प्लीज मत मारना मरी फैंली है मुझा मत मारना कैसा बोल दा परिए फेलम बाई चक्रवर्ती कोई अच्छा सा टाइटल सोचो पहले फोलो दो केमरा की तरफ स्माइल कीजिये ना चीज बोलना आता है पनीर भी चलेगी हम से पंगालोगे तो ओड़ जाओगे चलो बोल दो बोला नहीं तो शूर्टा दूना कर दो में अगवड़ बोला चक्राइब ज़िए निदेते हैं अभी कोई इसको बुला अरे कुछ निदेते हैं मेरे कॉलेज में शूटिंग कर रहे थे तुम लोग अगर वो मर जाता तो उसके घरवानों को क्या जवाब देता मैं वीडियो वाइरल हो चुका है कॉलेज का नाम खराब कर दिया इसके सभी साथियों को फोरण डिसमिस कर दो विद द ब्लैक मार्स सब को सस्पेंड करो ओगे सर लेकिन इस से डिसमिस करके पुलिस में कंप्लेंड कर दो कर दूंगा सर अपना भविश्य अपना जीवन मेरे सपने सब जला डाला इसकी वज़ा है सिलेमा लाखों में सिर्फ एक सफल हो पाता है बाकी लोग भीख प्रांगते हैं इतने सॉलों से हमें धोखा दिया अज सीमा पारकर दी शूटिंग के चक्कर में प्रिंस्पल को दॉर देता मैं आपको खोनी लगता हूँ मुझे मारते देखा आपने उसे मानता हूँ मैंने जूट बोले पर क्यों बोले आपकी बेओकोफी बरी सोच की वज़ा से बचपत से कभी मेरी मर्जी पूछी आपने पढ़ाई के नाम पर मुझे कटपुदली बना के नचाते रहे तेज बुखार में भी मुझे स्कूल भेजा फेल होने पर सर मुनवा दिया आपकी मार तो जेल लेता मैं पर स्कूल में सब टकला गंजा कहके चड़ाते थे वो न कि एक बार भी पूछा मुझे दर्ध हो रहा है कि नहीं एक दिन मा के हाथों का बना खाना खाने के लिए घार आया तो ग्रेट्स को लेके आपके ताने सुनके भूक बर गई मेरी यह तक नहीं पूछा कि मैंने ठीक से खाया या नहीं आज तक मेरी खुशी के लिए कुछ किया आपने हां मैं खुश रहूं या घुट-घुट के मर जाओं पर आप एंजिनर बनाएंगे ताकि एजुकेशन लोन चुका सको यहीं बात ना दर्ये मत आपका लोन चुका दूँगा मैं आपने इस फिल्म लाइन में सिर्फ उनी मिसालों को देखाए जो सफल नहीं हो पाए हैं लेकिन मैं हर हाल में सफल होकर दिखाऊंगा काश हब वह पापा होते जो अपने बेटे को आलाद की जिगा तोस्त समझते लेकिन एक दिन तो क्या एक पल के लिए भी वैसे पापा नहीं बने पापा इंसान नहीं पत्थार है आप हेई भूल जा यार सर्विस सेंटर में दिखा दिया है मैंने हाड डिस्क रिकवर नहीं हो सकती अब फिल्म जगत की एक खबर होने वाले फिल्म कॉंपिटिशन को लेकर काफी सारे लोग आ गया आए हैं अभी तक तो हमारे पास लगभग हजार से ज्यादा एंटरीज आ चुकी हैं फिल्म कॉलिटी पर हमारा खास ध्यान है सारी एंटरीज आने के बाद हम दूसरी फिल्म में शॉट लिस्ट करेंगे इन में से विनर कॉन होगा वो गौतम सर ही तैय करेंगे थैंक यू सेर थैंक यू अब कुछ दिन ही रह गए हैं एंटरीज भेजने के लिए ऐसा सुने रहा मौका शायद जिन्दगी में ना मिले दूबारा फिल्म शूट करने में कितना खर्चा होगा कम से कम दो लाख लग जाएंगे लास्ट डेट में थोड़े यह दिन रह गए यार समझने यार आप क्या करूँ सबसे पहले एक नई कहानी लिख तब तक मैं फंड का जुगाल कर लूँ मू क्यों लटका रखा है तुम्हे इतना दुखी मैंने कभी नहीं देखा और क्या करूँ पापा ने तो मेरी फिल्म ही चलाड़े और नई फिल्म के लिए ना कहानी है न वक्त है न पैसा है ज्यादा तर एंट्रीज आ चुकी हैं कॉम्पेटिशन जीतना तो दूर उसमें हिस्सा भी नहीं ले पाऊंगा पता है तुम्हारी सबसे बड़ी खुबी क्या है तुम्हारी सकारात्मक सोच मुश्किल परिस्ति को भी शानती से संभाल लेते हो यह लो इससे शुरुवात कर लो अपनी आप रास्ते निकलेंगे क्यों आंगो रास्तर में फिल्म देखते हैं वह आई थी क्या इससे तुम्हें क्या अपनी फिल्म के बारे में सोचो देखिए शॉट बढ़िया रहेगा अमें पूछना है पूछ तुम्हारे घर में शूट कर ले शूटिंग के लिए घर दे सकते हैं क्या पीस पापा क्या। तो बताओ डॉन कैसे हो दूँ आप कैसे हैं सर एकदम कड़क तो बताओ कहां तक पहुँची हो तुम्हारी क्रांतिकारी फिल्म वो तो नहीं रही एक नई कहानी लेकी है फिल्म बना डाली है क्या बात है सफल फिल्म मेकर बनना और हाँ तुम्हें इसलिए बुलाया था चैर्मेन सर से मेरी बात हो गई अपनी केटी क्लियर कर लो और डिगरी ले जाओ क्या बात है कुछ नहीं सर आपने हमेशा काप यहां से ग्रेजवेटों के जाने नहीं देंगे तो कहात होता है पर ऐसा करूँगा नहीं मैं इतना भी बेरहम नहीं हूँ यार किसी ने कहा तुम पर मर्डर का केस करूँ पर मेरा दिल नहीं माना तुमारी लाइफ खराब कैसे करता है जब स्टूडेंट्स गलती करते हैं तो टीचर्स का फर्ज होता है कि उनकी गलतियां सुधार हैं उनकी बलाई के लिए मैं भी आज यहां हूँ ऐसे एक टीचर की वजह से अब जाओ अपने केटी वगरा क्लियर कर लो और इंजिनियर बन जाओ अरे जाओ ना अगर कॉलेज में कुछ शूट बूट करना हो तो मुझसे कह देना कि शूटिंग की पर्मिशन दे दूंगा सर सॉरी सर ए चल बाद क्या वाकई में सीरियस हो यकीन नहीं हो रहा क्या वाकई में सीरियस हो संपिक्चर्स के द्वारा आयूजित इस फिल्म कॉंपिटिशन के रिजर्ट सुनाने के लिए हमारे बहुत ही स्पेशल गेस्ट यहां आ चुके हैं सो लेट्स वेलकुम मिस्टर गॉतम मेनन अन स्टेज वेलकुम सर्फ यहां आयूज नमस्टे शन पिक्चर्स ने एक बहुत अच्छी पहल की है यूवाट आलेंट को तलाशने की देखते हैं कौन जीता है गोल्डन टिकेट तो फिल्म इंडस्ट्री अल्डेस्ट्री अल्दे बेस्ट इस कॉमपटीशन के फर्स्ट फाइनलिस्ट है लेक्स वेल्कम बूरुगंड उन स्टेज नमस्ते आप सबका शुक्रिया अब बुलाना चाहोंगे दुस्ट चख्रवर्ती को इस कुछ गिए तेंक यू गौतम सर आप से प्रेड़ित होके फिल्म डेरेक्टर बनना चाहा हमें मौका देने क्ले शुक्रिया मैं काहनी के लिए दर दर भटकता रहा पर लाइफ में घटी एक घटना ने मेरी सोच बदली और मेरा चीवन भी बदला ये वही काहनी है मौक्यों लट गई बैटियो सच कहूं तो आप पर गुस्सा नहीं हो वो सादमी से चड़ावाओ तेरी बास सुनी मैंने सुनी और समझ भी ली उस वक्त तु सिर्फ छे साल का था तोदली जबान में बोलता था ऐसा कोई मंदीर नहीं है बिटा जहां तेरे पापा नहीं ले गए जामतकार हुआ तु कैची की तरह बोलने लगा अपने पापा के बारे में जानती क्या हो आज भी उनका सिर्फ एक ही सपना है कि दुनिया में तेरा अच्छा नाम हो तुझ पर कोई कर्ज ना हो तु अपने पैरों पर खड़ा हो पाए तेरे लिए उन्होंने रिष्टेदारों से उधार मांगा शर्मिन दा हुए उम्रा भर बस जिल्लत सही है सर्फ तेरे खुशी के लिए तुझे सही रास्ता दिखाना चाहते है तेरे लिए कुछ भेजाए जा पेटा उस लड़की को उसके कंगन लोटा दे तो क्या कहा उसने मायूस हो गया है वो मुझे जो कहना था वो कह दिया बच्चे साइकल सीखते वक्त गिरते ही है मा बाप भी अपनी परवरिश में की गई गलतियों से सीखते है दुनिया का हर बाप यही करता है यही नहीं समझ पाया मेरा बेटा बाकी बच्चों से थोड़ा अलग है भवानी कोई अपने सपनों के लिए हर दुख जहलने को तयार हो तो यकीनन उसकी जीत होगी मेरा बच्चा लाखों में एक है जब लोग मुझे देखेंगे तो मुझे एक बड़े डारेक्टर का पापा कहेंगे आप चाहे कुछ भी कहें पर उसने आपका अपमान किया यह मुझे अच्छा नहीं लगा अभी वो बच्चा है जा उठीए नँ उठीए क्या होगी आपको नहीं नहीं क्या होगी याद है मुझे जिप पहली बार तुझे अपने हाथों में उठाये था पता है भगवान से क्या मांगा था उन्होंने तुझे लेकर ही घर लोटे उनकी साइकल की वाजे से घर में दो वक्त का खाना आता था इसलिए वो उसका खयाल रखते थे उन्हें हमेशा एक हिड़र रहता था कि कहीं तु कमजोर ना बन जाए इसलिए बुखार में भी तुझे स्कूल बेज़ते थे यादा है यादा है मेरा बस चले तू दुनिया की सारी खुशी मैं इसके कदमों में रख दू लेकिन उसके लिए पैसा कहा से लाओ तू जानना चाहता है ना उन्होंने तेरे लिए क्या किया उन्होंने कभी खुद के लिए कुछ भी नहीं सोचा बस तेरे बारे में सोचते रहे तू ने कहा ना वो तेरे पिता नहीं बन सकते लेकिन हर बल हर दिन वो बस तेरे पिता बन कर ही जिये है क्या कभी तुन्हे उनके पैरों की तरफ ध्यान दिया अगर कभी देखता तुन्हें दुख नहीं पहुंचाता है है अभी बच्चा है वो इंसान नहीं पत्थर है मेरी पेली फिल्म उसी थेटर में रिलीस हुई जहां पेली बार मेरी वो शॉट फिल्म रिलीस हुई थी तुन्हे पापा के विश्वास को नहीं तोड़ा लोग मुझे बड़े डारेक्टर का पापा कहेंगे फिल्म हेट है यार इजे कोई नहीं रोग सकता बढ़े, सुन्हें वेल्कम सर्व येस सर्थ थैंक्यू पाग कर तुन्हें इसे अंच्छ जूसर्व करने के लिए कोई नहीं है डरेक्टर साहब पदा चुके हैं सर्थ अरे वो चीफ गस नहीं है उसे डॉक्टरेट देने वाले हैं क्या डॉक्टरेट दूंगा अरे तुम्हारे उस डिरेक्टर के अब तक डिगरी पूरी नहीं वी आ सर पीज सर प्लीज सर प्लीज सर प्लीज सर फैन्स है नहीं सर फैमली है आजा मैं मैं कैसे अरे आओ आजा स्टूडेंट्स आप सब लोग जानते ही हैं कि यह एक डिरेक्टर हैं लेकिन मैं नहीं कॉलेज के डॉन के नाम से जानता हूं मुझे हमेशा पढ़ने लिखने वाले स्टूडेंट्स की खबर रहती थे जो अच्छे मार्क्स लाते थे लेकिन एक्जाम में कम मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स की एहमियत मुझे इन्होंने ही समझाई थे कॉलेज के बाद हमारे कई स्टूडेंट्स ने अलग फील्ड्स चुने स्पोर्ट्स, आर्ट्स, फोटोग्रफी कई क्षेत्रों में करांती लाई पर उस करांती की शुरुवात नहीं कई बार इन्हें चीफ गेस की तरह बुलाने की मैंने कोशिश भी की लेकिन कुछ बोलो आज तक किसी ने मेरा इतना अच्छा इंट्रों कभी नहीं दिया जब मैं इस कॉलेज में था लास्ट बेंच पे बैठके शरारत करता था क्लासिस बंक करता था लड़किया छेड़ता था मार्क शीट में जोल करता था इसलिए लोग मुझे बुलाने लगए डॉन सही नाम था जो इनसान अपनी प्रतिबा पहचान पाए वो है एक असली डॉन सर ने बताया कि कॉलेज में सब मुझे डॉन डॉन करके बुलाते थे लेकिन आज इस नाम पे फक्र होता है उसका हगदार हूँ सबसे खुशनसीब लोग वो है जिनके पास अच्छे दोस्त और घरवाले हूँ भगवान का आशिरवाद मिलाए उन्हें स्टूडन्स होके प्रोफेसर्स की खूब टांग खीच के हमारे अंदर एक हीरो वाली फीलिंग आ जाती थी लेकिन जब वो हमें माफ कर देते तब हमारे हीरो बन जाते इसलिए मेरे सबसे बड़े हीरो तो भूमी सहरी है सर थैंक्यू सो मच सर एक और भी इंसान है जिसकी वज़ा से सफल हो पाया और वो है मेरे पापा उनका सपना था कि एक दिन मुझे स्टेज पर ये डिगरी मिले जब जब मुझे वक्त मिला मैं पढ़ाई करके केटी क्लियर करता रहा और अब डिगरी मिल गई बच्चों को हीरो बनाने के चक्कर में पिता अपनी आखरी सास तक विलन बने रहते है और मेरे बापा ने मुझे सूपर हीरो बनाया और खुद मेरे लिए उम्र भर सूपर विलन बने रहे बाबाब की सकती को उनका प्यार समझे उनके खोश रखे उनकी इज़त करे ऐसा नहों जब तक एहसास हो और वो शायद दुन्या में ही ना रहे जब तक एहसा हो आपित। कर दो कर दो कर दो झाल झाल